सर अब आप ये बताइए कि एक स्टूडेंट को एपीएफसी और ईओ दोनों के लिए अप्लाई करना चाहिए या एक के लिए अप्लाई करना चाहिए, और इनके एग्जामिनेशंस एक ही डेट पर होंगे, अलग-अलग डेट पर होंगे, और इनका सिलेबस का क्या हिसाब है, अलग-अलग सिलेबस है या सेम ही सिलेबस है?
राइट, देखिए सबसे पहला क्वेश्चन कि आपको किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहिए वो डिपेंड करेगा आपकी एलिजिबिलिटी पर। अगर आप लोग इन दोनों ही एग्जाम्स के लिए एलिजिबल हैं, फॉर एग्जांपल आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आपकी डिग्री कंप्लीट है और आप लोगों की एज लिमिट 30 से कम है, तो आप लोगों को इन दोनों ही एग्जाम्स के लिए अप्लाई करना चाहिए। सिमिलरली अगर कोई बच्चा किसी पर्टिकुलर कैटेगरी से बिलोंग करता है और एज रिलैक्सेशन के हिसाब से वो इन दोनों ही एग्जाम्स के लिए एलिजिबल है, अगेन उसको इन दोनों ही एग्जाम्स के लिए अप्लाई करना चाहिए। लेकिन अगर किसी पर्टिकुलर केस में किसी बच्चे की एज लिमिट 30 से 35 के बीच में है और वो जनरल कैटेगरी से बिलोंग करता है तो सिर्फ वो एपीएफसी एग्जाम के लिए अप्लाई करेगा। ठीक है, अगर मैं सेकंड क्वेश्चन की बात करूं तो दोस्तों यूपीएससी की नोटिफिकेशन में क्लियरली मेंशन कर रखा है कि इन दोनों ही एग्जाम्स के एपीएफसी एंड ईओ के जो रिक्रूटमेंट टेस्ट हैं वो सेपरेटली कंडक्ट किए जाएंगे और एग्जामिनेशन की डेट अभी अनाउंस नहीं हुई है। यूपीएससी ने बोला है कि फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन में वो इन दोनों ही एग्जामिनेशन की जो डेट है जो कि सेपरेट होने वाली है उनको अनाउंस कर देंगे। अब बात करें तीसरे क्वेश्चन की कि इन दोनों एग्जाम्स का सिलेबस सेम है या नहीं है। दोस्तों ऑलमोस्ट 80% जो सिलेबस है for both this examination is same. अगर मैं बात करूं components like IR labour law, social security, accountancy, computer application, modern history, general science, Indian polity, Indian economy, तो ये कंपोनेंट आपको दोनों ही एग्जामिनेशंस में देखने को मिलेंगे। लेकिन कुछ एरियाज ऐसे हैं, कुछ पर्टिकुलर सब्जेक्ट ऐसे हैं, for example population development globalisation, for example Indian culture and heritage, then auditing and insurance and then state, जो आपके सिर्फ एपीएफसी के एग्जाम में आने वाले हैं, जो ईओ के एग्जाम में नहीं आने वाले। तो अगर मैं समराइज करूं तो एपीएफसी का एग्जाम आपका बड़ा सबसेट है और उसके अंदर जितने भी कंपोनेंट है वो ऑलरेडी ईओ एग्जामिनेशन में आते हैं। अगर हम चार कंपोनेंट्स को माइनस कर दें, अगर कोई बच्चा एपीएफसी एग्जाम की तैयारी कर रहा है तो वो ऑटोमेटिकली ईओ एग्जाम की तैयारी भी कर रहा है। ठीक है।